Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव के लिए काउंटडाउन शुरू हो चुका है। PM Modi के साथ साथ विपक्षी पार्टियों के नेता भी ताबड़तोड़ दौरे कर रहे हैं और जनता को लुभाने का काम किया जा रहा है। Madhya Pradesh में लगातार बदलते सियासी समीकरणों से जुड़ी तमाम खबरों के साथ मैं दिव्या सिंह एक बार फिर से स्वागत करती हूं हमारे खास प्रोग्राम MP का रण में। खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। PM Modi ने Rahul को बताया मूर्खों का सरदार, कहा Congress को नहीं पता Modi किस मिट्टी का बना है। MP में गरजे Rahul Gandhi, कहा Madhya Pradesh में आएगा Congress का तूफान, 150 सीटें जीतने का दावा। voters को लुभाने का घटिया तरीका, Congress नेता ने बुलाए डांसर, पहले वोट के लिए दी थी धमकी। तब X-ray नहीं कराया, अब MRI का वक्त, Rahul पर वार से Akhilesh ने बढ़ाई इंडिया की खाई। आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन में 1000 एफआईआर दर्ज, 300 करोड़ से ज्यादा रुपए जब्त। पहली खबर में बात करेंगे PM Modi के Rahul Gandhi पर जबरदस्त हमले की। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने Madhya Pradesh के बैतूल में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए Congress पार्टी पर जोरदार प्रहार किया। PM Modi ने अपने सरकार के दौरान हुए कामकाज को गिनाते हुए बताया कि वो किस तरह भ्रष्टाचार पर लगाम लगा रहे हैं। PM Modi ने कहा कि इस वजह से उन्हें बहुत गालियां दी जा रही हैं, जो मुझे पहले 5 गाली देता था आज 50 देता है। PM Modi ने इस दौरान Rahul Gandhi के एक बयान की तरफ इशारा करते हुए उन्हें मूर्खों का सरदार कहा। PM Modi ने एक दिन पहले Madhya Pradesh में Rahul Gandhi की तरफ से दिए गए एक बयान का जिक्र किया। उन्होंने नाम लिए बिना कहा कि मैंने सुना कल एक महाज्ञानी Congress के कह रहे थे कि भारत के पास, यहाँ के सब लोगों के पास made in China mobile phone होता है। एक महाज्ञानी कह रहे थे कि आप सबके पास मेड इन चाइना फोन होता है। अरे मूर्खों के सरदार, किस दुनिया में रहते हैं ये लोग। Congress के नेताओं को अपने देश की उपलब्धियां ना देखने की मानसिक बीमारी हो गई है। पता नहीं विदेश के कौन से चश्मे पहने हैं कि देश की स्थिति नहीं दिखती। PM Modi ने देश में मोबाइल उत्पादन और दिवाली पर मेड इन इंडिया सामानों की बिक्री के आंकड़े को पेश करते हुए तगड़ा जवाब दिया। उन्होंने ये भी बताया कि Congress सरकार अब उन उनकी सरकार में कितना अंतर आया है। सच्चाई ये है कि आज भारत दुनिया में मोबाइल फोन का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता है। जब कांग्रेस केंद्र में थी तो भारत में हर साल बीस हजार करोड़ से कम के मोबाइल बनते थे। आज भारत में साढ़े तीन लाख करोड़ के मोबाइल फोन बना करते हैं। करीब करीब एक लाख करोड़ का मोबाइल तो भारत दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करता है। इतना ही नहीं, PM Modi ने कहा कि कांग्रेस अपने वादे को कभी पूरा नहीं करती, हम जो कहते हैं करके दिखाते हैं। इतना ही नहीं, PM Modi ने कहा कि कांग्रेस अपने वादे को कभी पूरा नहीं करती है, हम जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। कांग्रेस वाले हमसे राम मंदिर निर्माण की तारीख पूछते थे, इन लोगों को पता नहीं कि मोदी किस मिट्टी का बना है। कांग्रेस ने झूठ बोलकर वोट पाए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो वादा करती है वो कभी पूरा नहीं करती, बीजेपी जितना वादा करती है उससे ज्यादा ही करती है। PM Modi ने कहा कि कांग्रेस के पुराने लोग तो नजर ही नहीं आ रहे। कांग्रेस के मान लिया है कि मोदी की गारंटी के सामने कांग्रेस के झूठे वादे टिक नहीं पाएंगे। मोदी की गारंटी मतलब गारंटी भी गारंटी है। इस बार जनता ने तय कर लिया है, प्रदेश में एक बार फिर से बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। दूसरी खबर में बात करेंगे MP में Rahul Gandhi के तीखे हमलों की। दरअसल Madhya Pradesh के विदिशा में कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने बड़ा दावा किया। उन्होंने कहा कि Madhya Pradesh में कांग्रेस का तूफान आएगा। कांग्रेस यहां 145 से 150 सीट जीत रही है। इस दौरान उन्होंने बीजेपी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि हमने कर्नाटक और हिमाचल में बीजेपी को हराया है, हम Madhya Pradesh में किसानों का कर्ज माफ करेंगे। भाजपा ने कहा था कि कांग्रेस ये नहीं कर पाएगी, लेकिन हमने पिछली बार किसानों का कर्जा माफ किया। Rahul ने कहा कि Madhya Pradesh में चोरी की सरकार है। Madhya Pradesh में पांच साल पहले आपने कांग्रेस की सरकार चुनी थी, लेकिन मोदी, शिवराज सिंह, अमित शाह ने विधायकों को खरीदकर आपकी चुनी हुई सरकार चोरी कर ली। भाजपा के नेताओं ने आपके निर्णय और दिल की आवाज को कुचलने का काम किया था। प्रदेश के किसानों, युवाओं, छोटे व्यापारियों के साथ धोखा किया। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने एक भी कारखाना नहीं खोला है। हमने कर्नाटक और हिमाचल में बीजेपी को हराया है। नफरत के बाजार में हमने मोहब्बत की दुकान खोली है। हम अहिंसा के सिपाही हैं। हम मार काट में यकीन नहीं करते। हमने उन्हें प्यार से भगाया। हमने उनसे कहा कि आपके लिए यहाँ जगह नहीं है। आपने कर्नाटक को लूटा, चालीस फीसदी कमीशन वाली सरकार चलाई, इसलिए चले जाए, यहाँ कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी। Rahul ने कहा कि Madhya Pradesh में आप युवाओं से पूछेंगे कि आप क्या करते हैं, उनका जवाब होता है कुछ नहीं। मोदी जी कहते हैं कि Madhya Pradesh में हमने 500 कारखाने खोले हैं, लेकिन मोदी जी द्वारा खोला हुआ एक भी कारखाना नहीं दिखता। अभी मुझे पता चला है कि आपके शहर के विकास के लिए 1700 करोड़ रुपए भेजे गए, लेकिन अब तक एक रुपया नहीं पहुंचा। सारे पैसे बीजेपी के भ्रष्ट मंत्रियों के जेब में चले गए।
तीसरी खबर में बात करेंगे voters को लुभाने के सबसे घटिया तरीके की, जिसने एक बार फिर से कांग्रेस की भयंकर बेइज्जती करवा दी है। दरअसल Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में Rajgarh सीट की लड़ाई काफी दिलचस्प होती जा रही है। यहाँ कांग्रेस विधायक बापू सिंह तंवर को चुनाव हराने का डर सताने लगा है। उन्होंने पहले मतदाताओं के सामने आत्महत्या की धमकी दी, अब उन्होंने लोगों को रिझाने के लिए अपने मंच पर महिला डांसर को उतार दिया। पिछले चुनाव में वो बीजेपी प्रत्याशी अमर सिंह यादव को इकतीस हजार वोटों से हराकर विधानसभा पहुंचे थे। इस बार उन्हें लग रहा है कि परंपरागत वोट बैंक खिसक चुका है, इसलिए वो रोज अलग-अलग तरीकों से माहौल बनाने की कोशिश में लगे हैं। Rajgarh विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार अंतिम दौर में पहुंच चुका है। कांग्रेस नेता बापू सिंह तंवर बिना थके जनसंपर्क कर रहे हैं। वो सभी वर्गों को रिझाने की पूरी कोशिश में है। इसके लिए तरह-तरह के बयान भी दे रहे हैं। यहाँ तक कि उन्होंने अपनी चुनावी रैलियों में महिला डांसर तक को उतार दिया। इन महिला डांसरों के चलते उनकी रैलियों में भीड़ भी खूब आ रही है। कई बार उनकी चुनावी रैलियों में ये महिला डांसर खुली गाड़ियों में ठुमके लगाते नजर आती है। इसकी तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर भी खूब वायरल हो रही है। इससे पहले उनका एक और वीडियो वायरल हुआ था। इसमें वो अपनी बिरादरी के मतदाताओं को एकजुट करने की अपील करते नजर आए। इसमें वो मतदाताओं को धमकी भी दे रहे थे कि अगर वो चुनाव हार गए तो वह डैम में कूदकर अपनी जान दे देंगे। उसके बाद उनका ये दूसरा वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें उनकी चुनावी रैलियों में डांसर ठुमके लगाती नजर आ रही। क्षेत्र की जनता भी खूब मजे ले रही है, लेकिन बापू सिंह तंवर को जवाब भी दे रही है। फिलहाल जो वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है वो Rajgarh विधानसभा क्षेत्र के खाजला गांव का है। बताया जा रहा है कि कांग्रेस प्रत्याशी चुनाव प्रचार करते हुए खाजला गांव पहुंचे थे। इस दौरान एक खुले ट्रक में डांस करती हुई डांसर भी मौजूद थी। बता दें कि Rajgarh विधानसभा में करीब दो लाख छत्तीस हजार मतदाता हैं। इनमें करीब पचास से साठ हजार मतदाता तंवर समाज के हैं। बापू सिंह तंवर इसी समाज से आते हैं और इसी समाज के दम पर पिछले चुनाव में जीतकर विधानसभा भी पहुंचे। चौथी खबर में बात करेंगे Akhilesh Yadav की, जिनके बयान से इंडिया गठबंधन में फूट साफ तौर पर नजर आ रही है। दरअसल भाजपा से मुकाबले के लिए बने आईएनडीआईए महागठबंधन में सीट बंटवारे पर अब तक कोई पहल नहीं दिखी, लेकिन नेताओं के बयानों से दूरी जरूर बढ़ती जा रही है। ताजा मामला जाति जनगणना का है। बिहार में जाति जनगणना हो गई और उसकी रिपोर्ट भी आ गई। इसका श्रेय नीतीश कुमार और लालू की पार्टी आरजेडी ने मोटे तौर पर ले लिया। इससे कांग्रेस में भी बेचैनी बढ़ती दिख रही है और उसने अपनी सत्ता वाले कर्नाटक, हिमाचल, छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में भी इसकी पहल की बात कही है। इसके अलावा वो देशव्यापी जाति जनगणना की मांग भी कर रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस आगे बढ़कर क्रेडिट ना ले जाए, इसे लेकर सपा भी चिंतित और सतर्क दिख रही है। शायद यही वजह है कि Rahul Gandhi ने जब जाति जनगणना को समाज का एक्सरे बताते हुए जरूरी करार दिया तो Akhilesh Yadav ने बात MRI तक पहुंचा दी। इसके अलावा उन्होंने कांग्रेस के नेतृत्व वाली केंद्र सरकारों पर भी सवाल उठा दिए।
इससे इंडी गठबंधन की खाई बढ़ती दिख रही है। Madhya Pradesh के सतना में चुनाव प्रचार में गए Akhilesh Yadav से जब Rahul Gandhi के एक्सरे वाली बात पर सवाल पूछा गया तो उन्हें पूर्व की यूपीए सरकारों को ही निशाने पर ले लिया। वो जाति जनगणना को लेकर कांग्रेस के बदले रुख पर भी हैरान दिखे और कहा कि इसकी वजह तो वोट बैंक छिटकना है। Akhilesh Yadav ने कहा कि जिस समय एक्सरे होना था वो एक्सरे का टाइम था, आज सीटी स्कैन है, MRI स्कैन है। अगर उसी समय एक्सरे हो गया होता तो इतनी बड़ी खाई नहीं होती। पांच फीसदी लोगों पर देश की साठ परसेंट दौलत चली गई। ये कैसे हो गया और किसने किया? ये पुरानी सरकारों की गलत नीतियों के कारण हुआ। आज MRI की जरूरत है और मुझे उम्मीद है कि जब भी समाजवादियों को मौका मिलेगा सबसे पहले जाति जनगणना कराई जाएगी। कांग्रेस वो पार्टी है जिसने आजादी के बाद जाति जनगणना नहीं की। पांचवी और आखिरी खबर में बात करेंगे MP में 300 करोड़ से ज्यादा रुपए जब्त होने की। दरअसल Madhya Pradesh के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने कहा है कि आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में राज्य भर में अब तक 1000 से अधिक एफआईआर दर्ज की गई है। उन्होंने ये भी कहा है कि अब तक आयोग ने राज्य भर में 38 करोड़ रुपए नकद सहित 330 करोड़ रुपए का सामान और संपत्ति भी जब्त किया है। पिछले 2018 विधानसभा चुनाव के दौरान कुल लगभग बहत्तर करोड़ रुपए जब्त किए गए थे, लेकिन इस बार अब तक हमने 330 करोड़ रुपए जब्त किए, जिसमें 38 करोड़ नकद, शराब, ड्रग्स, आभूषण और अन्य चीजें शामिल हैं। जब उनसे पूछा गया कि क्या डीप फेक एआई से चुनाव प्रभावित हो रहे हैं या इसकी शिकायतें मिल रही हैं, तो अधिकारी ने कहा कि ऐसी शिकायतें मिलती रहती हैं। उन्होंने कहा ऐसी शिकायतें आती रहती हैं जिनमें चेहरा किसी का होता है और आवाज किसी और की होती है। जब भी हमें ऐसी शिकायत मिलती है तो हम मामले को साइबर पुलिस को देते हैं और वे जांच करते हैं। अगर ऐसा पाया जाता है, जांच के बाद ये फर्जी है, तो हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इसे हटाने का अनुरोध भी करते हैं। हमारे खास प्रोग्राम MP का रण में आज के लिए इतना ही। फिर हाजिर होंगे आपके सामने MP की बड़ी खबरों को लेकर। तब तक के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।